Hey guys, good morning, welcome back to the channel. तो आज हम आपके लिए लेके आ गए हैं the all new Mahindra XUV seven double O. ये इसका Base Model है जो आता है तेरह लाख सत्तर हज़ार रुपये एक्स शोरूम पेट्रोल में, डीजल में यही कहीं जाके चौदह लाख पचास हज़ार रुपये एक्स शोरूम डीजल में पड़ जाता है। और Base Model में फीचर क्या क्या मिल जाते हैं, तेरह लाख सत्तर हज़ार रुपये अगर आप X U V seven double O में डालते हो, जो mahindra की एक लग्जरी गाड़ी है, तो आपको फीचर क्या क्या मिल जाते हैं। तो चलिए एक एक करके इसके फीचर की बात कर लेते हैं। तो फटाफट गाड़ी के फ्रंट में देख लेते हैं कि Base Model में आपको क्या मिल जाता है। सबसे पहले आप इसके हेडलैम्प पे नजर डालिए तो इसकी जो हेडलैम्प यूनिट है वैसी ही है, बट इसमें से प्रोजेक्टर हटा के ना आपको हेलोजन बल्ब का सेटअप मिल जाता है। ये आपका हाई बीम के लिए, ये लो बीम के लिए आ जाता है। और नीचे की तरफ यहाँ पे आपको पायलट लैंप देखने को मिल जाता है। बाकी डीआरएल इसके अंदर मिसिंग है। बाकी फ्रंट की जो ग्रिल है यहाँ पे जो आप क्रोम देखते हो वो मिसिंग है। बाकी ग्लॉसी ग्रिल आपको सारी देखने को मिल जाती है। नीचे की तरफ आपको रडार मॉड्यूल देखने को मिलता है, लेकिन इसके अंदर ना अडास आता नहीं है, उसके लिए सिर्फ टॉप मॉडल की तरफ ही जाना पड़ेगा। 360 डिग्री का कैमरा देखो यहाँ आपको दिख रहा होगा, लेकिन इसमें 360 डिग्री कैमरा भी नहीं आता। फ्रंट में भी कोई पार्किंग सेंसर नहीं आते हैं, बट हाँ अगर आप इसके टॉप वेरिएंट की तरफ जाते हैं, ए एक्स सेवन की तरफ जाते हैं ना, ऑल व्हील ड्राइव, तो उसमें भाई सारे फंक्शन मिलते हैं। अडास लेवल 2 का फंक्शन भी उसके अंदर मिल जाता है। और जैसा कि आपको बताया, mahindra की ना सबसे ज़्यादा लग्जरी कार है, सबसे ज़्यादा बिकने वाली गाड़ी है। तो फिलहाल तो इस पे Base Model पे कोई डिस्काउंट नहीं चल रहा है। बाकी अगर कोई डिस्काउंट होगा तो नीचे डिस्क्रिप्शन में हमने डिटेल्स डाल दी है शोरूम की, आप कॉन्टैक्ट करके यहाँ पे आ सकते हो। और भाई गाड़ी की डायमेंशंस भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। फ्रंट से देख रहे हो आप कितनी ज़्यादा चौड़ी ये गाड़ी लग रही है भाई, अठारह सौ नब्बे एम एम इस गाड़ी की जो विड्थ है फ्रंट में, जो काफ़ी ज़्यादा बड़ी है। वहीं अगर आप गाड़ी की लंबाई की बात करोगे ना, लेंथ की, तो वो आपको मिल जाती है four six nine five M M. तो इतनी ज़्यादा लंबी चौड़ी ये गाड़ी है, अच्छी खासी आपको इसके अंदर विड्थ मिल गई। और सबसे अच्छी बात है गाड़ी की लेंथ काफ़ी ज़्यादा अच्छी है, तो अंदर आपको लेग रूम काफ़ी अच्छा इसके अंदर मिल जाएगा। वहीं अगर व्हील बेस की हम इसकी बात करते हैं तो भाई व्हील बेस भी आपको इसके अंदर मिल जाता है सत्ताईस सौ पचास एम एम और दो सौ एम एम की आपको इसके अंदर अच्छी खासी ग्राउंड क्लियरेंस देखने को मिल जाती है। तो ओवरऑल जो गाड़ी के डायमेंशन है वो यही है, काफ़ी अच्छी डायमेंशन के साथ ये गाड़ी आ जाती है, लंबी गाड़ी है। और भाई प्राइस कितना है, तेरह लाख सत्तर हजार रुपये एक्स शोरूम, इतनी बड़ी गाड़ी। तो चलिए ये तो हो गया गाड़ी का ओवरऑल फ्रंट। अब चलते हैं गाड़ी के साइड प्रोफाइल पर, दिखाते हैं वहां पे क्या मिलता है। लेकिन उससे पहले बता दें कि अगर आप इसका Base Model लेते हो तो Base Model लेने में ना आपको सिर्फ ये 5 सीटर में ही आएगी, मैनुअल ट्रांसमिशन ही मिलेगा। तो ये दो चीज़ें हैं जो आपको फैक्ट है कि अगर आप Base Model लेते हो तो ये दोनों चीज़ें जरूर मिलेंगी। अभी गाड़ी के साइड प्रोफाइल पे सबसे पहले आप इसके Base Model के टायर साइज पे नजर डाल लीजिए भाई। तो Base Model से ही आपको इसके अंदर 17 इंच का टायर मिल जाता है। फ्रंट में आपको डिस्क देखने को मिल जाते हैं और पीछे की तरफ अगर आप जाओगे तो भाई यहाँ पे भी डिस्क देखने को मिल जाते हैं। तो Base Model से आपको चारों व्हील में डिस्क ब्रेक देखने को मिल जाता है। एबीएस ईबीडी ऑफकोर्स बोलने वाली बात नहीं है क्योंकि आजकल सारी गाड़ी में आ रहा है, लेकिन इसके अंदर आपको Base Model से चारों टायर में डिस्क ब्रेक देखने को मिल जाते हैं, ईएसपी का फंक्शन मिल जाता है, ट्रैक्शन कंट्रोल मिल जाता है। तो बाकी सारी चीजें आपको इसके Base Model से स्टार्ट हो जाती हैं। अभी जब साइड प्रोफाइल पे आते हो तो उसका इंडिकेटर जो है ना वो भी भाई ओ आर वी एम पे देखने को मिलता है, और जो इसका ओ आर वी एम है वो भी ग्लॉसी ब्लैक देखने को मिलेगा। हैंडल्स की तो खैर ऑफकोर्स ये तो आपको बॉडी कलर ही देखने को मिलता है। और देखो जैसे ही आप इसको प्रेस करोगे ना ये इसका हैंडल ऐसे ओपन हो जाता है।
तो ये चीज़ है कि इसके आपने X U V five double O देखी होगी, उसके अंदर भी अलग टाइप के जो डोर हैंडल्स थे, बाकी इसके भी डोर हैंडल थोड़े अलग टाइप के ही हैं। थोड़ा सा और अगर पीछे की तरफ आते हैं तो यहाँ बड़ा सा आपको यहाँ क्वार्टर पैनल देखने को मिल जाता है, क्योंकि ये फाइव सीटर आती है और पीछे इसी वजह से बूट स्पेस काफ़ी अच्छा आपको मिल जाता है। ऊपर की तरफ आपको इसके अंदर रूफ रेल देखने को मिल जाती है और भाई थोड़ा और अगर आप पीछे की तरफ आते हो तो पीछे से लुक गाड़ी का कुछ ऐसा दिखता है। वही आपको बड़े से यहाँ पे टेल लैम्प देखने को मिल जाते हैं और भाई पीछे की तरफ आपको इसके अंदर कैमरा का प्लेसमेंट नहीं मिलता। बाकी क्या मिलता है, पीछे दो पार्किंग सेंसर मिल जाते हैं और ऊपर की तरफ अगर आप नजर डालोगे तो आपको यहाँ पे एंटीना मिल जाता है। यहाँ पे आपको जो है हाई माउंटेड स्टॉप लैम्प देखने को मिल जाता है और भाई इसका जो ग्लास है ये भी आपको नॉर्मल मिलेगा, ना इसमें वॉशर आता है ना वाइपर आता है, तो ये आपको नॉर्मल मिलता है। तो ओवरऑल जो गाड़ी की लुक है ना बाहर से वो कुछ ऐसी आपको मिल जाती है। बाकी यहाँ से आप इसके अंदर पेट्रोल डलवा सकते हो। इसके अंदर जो फ्यूल टैंक कैपेसिटी आती है वो आती है भाई 60 लीटर की। तो 60 लीटर की आपको फ्यूल टैंक कैपेसिटी मिल जाती है और अगर डीजल वाला वेरिएंट लेते हो ना तो यहीं से आप इसमें एड ब्लू भी डलवा सकते हो। तो ओवरऑल जो बाहर से लुक है गाड़ी का वो ये है। मुझे जो इसके अंदर सबसे बात लगती है सेफ्टी में वो है कि इसके Base Model से ही आपको दो एयरबैग देखने को मिल जाते हैं और दोनों एयरबैग जो है ना वो आपको फ्रंट में ही मिलते हैं। अभी आपको सिक्स एयरबैग मिल रहे होंगे सारी गाड़ी में, लेकिन एक्सयूवी में Base Model में भी आपको एक इधर मिलता है एक उधर मिल जाता है। तो दो एयरबैग इसके Base Model से आपको स्टैंडर्ड मिलते हैं। बाकी अगर आप इसकी रेटिंग की बात करोगे कि ग्लोबल एनकैप में इसको क्या रेटिंग मिली है, तो भाई safest car of the year की इसको अभी तक रेटिंग मिली है। फाइव स्टार ग्लोबल एनकैप में इसको मिले थे। तो ये अभी तक की जो है सबसे सेफेस्ट कार जो है मानी जाती है mahindra की तरफ से आने वाली। और mahindra की जितनी भी गाड़ी आप ले लो, चाहे आप XUV700 ले लो, स्कॉर्पियो ले लो, सबको ग्लोबल एनकैप में फाइव स्टार रेटिंग मिली हुई है। तो ओवरऑल जो गाड़ी का लुक है बाहर से वो कुछ ऐसा है। अब चलते हैं गाड़ी के अंदर और अंदर चल के दिखाते हैं कि Base Model में अंदर से क्या-क्या चीजें आपको इसके अंदर मिल जाती हैं। तो अंदर जाने के लिए सबसे पहले हम डोर ओपन कर लेते हैं और डोर ओपन करते ही सबसे पहले आपको क्या दिखता है, गाड़ी का जबरदस्त इंटीरियर। तो भाई Base Model में भी आपको ड्यूल टोन इंटीरियर मिल जाता है, जो आपको कैसा मिलता है, ब्लैक एंड व्हाइट कलर का। इंटीरियर का लुक काफी अच्छा है, थीम बहुत अच्छी है। वहीं अगर आप इसके Base Model में डोर पर नजर डालते हो तो यहाँ सब कुछ प्लास्टिक का देखने को मिल जाएगा और प्लास्टिक ना थोड़ी सी हार्ड प्लास्टिक है। बाकी चारों पावर विंडो, लॉक अनलॉक का बटन अंदर से ही एडजस्टेबल ORVM, वो भी Base Model से। ऑटो फोल्ड ORVM नहीं है, फोल्ड तो आपको हाथ से ही करने पड़ेंगे, लेकिन हाँ आप इसको अंदर से ही एडजस्ट कर सकते हो। दूसरा है नीचे की तरफ आपको यहाँ कुछ स्पेस मिल जाता है, जैसे यहाँ पे आप अपना ग्लास या बॉटल वगैरह रख के ले जा सकते हो, थोड़ा बहुत स्पेस और मिल जाता है। इसके अलावा भाई सीट जो है वो आपकी मिल जाती है आपको सिक्स वे एडजस्टेबल। यहीं से आप इसको आगे पीछे और ऊपर नीचे कर सकते हो। सिक्स वे एडजस्टेबल सीट है। बाकी टॉप मॉडल में इलेक्ट्रॉनिक सीट आती है, ये आप देख लीजिएगा। बाकी इसमें बेस वेरिएंट में आपको वेंटिलेटेड सीट नहीं मिलती। फ्रंट जो है गाड़ी का वो कुछ ऐसा है। अब अंदर चल के दिखाते हैं डैशबोर्ड में कि कैसी चीजें मिल जाती हैं। तो भाई अब आ गए हैं गाड़ी के अंदर। जो इसका डैशबोर्ड है वो कुछ ऐसा दिखाई देता है। सीट काफी ज्यादा कंफर्टेबल है, थाई सपोर्ट बहुत अच्छा है। अब छह फुट हाइट होते हुए भी ना ये यहाँ तक कवर कर रहा है, पूरा जो नी से नीचे तक होता है सारा कवर कर रहा है। तो थाई सपोर्ट आपको इसके अंदर जबरदस्त मिलने वाला है, चाहे आपकी फुट छह फुट हो, चाहे आपकी हाइट मतलब छह फुट हो, या फिर अगर आप कम हाइट के भी हो तो इसको सीट को अपने हिसाब से ऊपर नीचे कर सकते हो। डिजिटल क्लस्टर जो है वो कुछ ऐसा मिल जाता है। अब ये आपको स्कॉर्पियो एन की याद दिलाएगा, क्योंकि इसका जो टॉप एंड वेरिएंट है ना उसमें क्लस्टर जो है कुछ अलग सा ही है और अलग तरीके से दे रखा है।
बाकी ये आपको कुछ ऐसा मिल जाता है जहाँ पे आपको स्पीडोमीटर, आरपीएम मीटर मिल जाता है और बीच में छोटी सी टीएफटी डिस्प्ले मिल जाती है, जिसके जो कंट्रोल्स है ना भाई वो आप यहाँ से थोड़े बहुत चेंज कर सकते हो। इस साइड आपको इसमें कुछ भी नहीं मिलता। बाकी जो वाइपर के कंट्रोल्स है वो यहाँ से आपको मिल जाते हैं और जो हेडलाइट की एडजस्टमेंट है वो यहाँ से मिल जाती है। अब Base Model से इसके अंदर ऑटो हेडलैम्प आते हैं, मतलब वो ऑटोमेटिकली आपके ऑन हो जाते हैं, लेकिन भाई यहाँ से भी आप उसको एडजस्ट कर सकते हो। बाकी और चीज़ें यहाँ मिल जाती है, जैसे आइडल स्टार्ट स्टॉप यहाँ मिल जाता है और भाई यहाँ से आप इसकी लाइट जो है वो एडजस्ट कर सकते हो। डिजिटल क्लस्टर हाँ थोड़ा सा ओल्ड शेप है, बट ये Base Model भी है भाई, तेरह लाख सत्तर हजार रुपए में और क्या ही चाहिए। बाकी देखो सिस्टम भी आपको मिल जाता है, ये है Android and auto Apple CarPlay के साथ आता है। तो ये आपको सेवन इंच की छोटी सी डिस्प्ले देखने को मिलती है, लेकिन फिर भी भाई बाहर करोल बाग से आप इसको चेंज करवा सकते हो, ये पूरा ही चेंज हो सकता है। अब सबसे जो अब इसके अंदर आप पूछोगे क्रूज कंट्रोल का क्या सीन है, तो भाई इसके Base Model में आपको क्रूज कंट्रोल नहीं आता, जो मैंने अभी कंफर्म किया है, तो इसके अंदर क्रूज कंट्रोल नहीं आता है। एसी के जो कंसोल है वो कुछ ऐसे दिखते हैं, ये भी कुछ कुछ स्कॉर्पियो एनी जैसे देखने को मिल जाएंगे। जो कंट्रोल्स है वो कुछ यहाँ मिलते हैं, मैनुअल आता है, ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल नहीं आता। बाकी जो बटन है वो सारे यहाँ मिल जाते हैं, जैसे कि आपको यहाँ पे हैजार्ड लाइट मिल गई, ट्रैक्शन कंट्रोल मिल गया और बाकी के जो बटन है वो यहाँ मिल जाते हैं। अब ये आ जाता है आपका सिक्स स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन के साथ। एएमटी है वो इसके सिर्फ वो इसमें ए एक्स थ्री से स्टार्ट हो जाता है, बाकी इसमें आपको मैनुअल ट्रांसमिशन ही देखने को मिलेगा। और भाई यहाँ पे आप बना सकते हैं वायरलेस चार्जर। ये आपका इलेक्ट्रॉनिकली इसके अंदर कुछ भी नहीं है, मैनुअली आता है। बाकी सबसे अच्छी बात है कि आपको इसके अंदर आर्म रेस्ट भी देखने को मिल जाता है जो ओपन हो जाता है ऐसे, और यहाँ से आपको इसके अंदर थोड़ा बहुत स्पेस यहाँ देखने को मिल जाता है। बाकी इसको अगर बंद करते हैं तो ये भी ना आपका हार्ड प्लास्टिक है, ये कोई सॉफ्ट नहीं है, तो ये हार्ड प्लास्टिक यहाँ मिल गई। और भाई फ्रंट से गाड़ी का लुक कुछ ऐसा है। सबसे अच्छी बात है स्पीकर, तो सिक्स स्पीकर का सेट मिल जाता है, जैसे कि दो गेटों पे और चार गेटों पे और दो ट्विटर पे। तो ओवरऑल ये सारी चीजें इसमें आपको देखने को मिल जाती है। और भाई यहाँ पे मिल जाता है इसका I R V M. I R V M सारा आपका जो है मैनुअली है, इलेक्ट्रॉनिकली इसके अंदर कुछ भी नहीं होता। और भाई यहाँ से अगर आप इसमें नजर डालते हो तो यहाँ कोई वैनिटी मिरर नहीं मिलता, लेकिन हाँ वैनिटी मिरर आपको यहाँ मिल जाता है, ये वाला बड़ा सा वैनिटी मिरर आपको यहाँ मिल जाता है। और बाकी जो लाइट है वो ये वाली मिलती है जो आपको मिल जाती है एलईडी वाली। अभी डोर ओपन है तो हम इसको बंद कर देते हैं। माइक की प्लेसमेंट आपको यहाँ मिल जाती है। और सबसे ना, और इसके अंदर भाई सनरूफ भी नहीं आती। बाकी अगर आप इसको एक्सयूवी से कम, सॉरी XUV 300 से कंपेयर करते हो तो उसके Base Model में mahindra जो है वो सन, सनरूफ दे रही है, लेकिन इसमें अभी सनरूफ का फीचर नहीं आया है। बाकी एक लाइट आपको इस तरफ मिल जाती है और ये भी आपको एलईडी वाली ही देखने को मिलती है। तो ओवरऑल जो गाड़ी का फ्रंट का लुक है ना भाई वो कुछ ऐसा दिखता है। अब इतने प्राइस में आपको इतने सारे फीचर के साथ इतनी बड़ी गाड़ी देखने को मिल जाती है, तो ये काफी अच्छा वैल्यू फॉर मनी पैकेज हो जाता है। अभी चलते हैं गाड़ी के पीछे की तरफ और पीछे चल के दिखाते हैं कि भाई वहां से क्या चक्कर है। तो जो पीछे वाला डोर है वो कुछ इस टाइप का है। बाकी यहाँ पे क्या मिल जाता है, देखो यहाँ पे भी आपको प्लास्टिक का सेटअप मिलता है। वहीं अगर आप इसके ए एक्स थ्री या ए एक्स फोर वेरिएंट की तरफ जाओगे तो यहाँ सॉफ्ट टच का यूज ज्यादा मिल जाएगा। बाकी यहाँ पे आपको हार्ड प्लास्टिक मिल जाती है, ये पावर विंडो के स्विच मिल जाते हैं और भाई इस टाइप से इसमें पीछे कुछ स्पेस मिल जाता है। सबसे जो अच्छी बात है इस गाड़ी का वो है इसका पीछे वाली सीट का थाई सपोर्ट। काफी बड़ी सीटें मिल जाती हैं।
अब ऑफकोर्स इसके अंदर आपको लेंथ काफ़ी ज़्यादा मिल गई, लगभग 4975 mm की आपको इसके अंदर लेंथ मिलती है, जिसकी वजह से इसके अंदर का जो स्पेस है ना वो काफ़ी अच्छा हो जाता है। चाहे आपकी हाइट सिक्स फुट हो या साढ़े छः फुट का बंदा भी आराम से बैठ सकता है। जैसे अभी मैं आपको इसके अंदर बैठ के दिखा देता हूँ क्या थाई सपोर्ट मिलता है। और अंदर जाने से पहले एक चीज़ हो रही है, देखिए इसके अंदर आपको ना बेस मॉडल से भाई आइसोफिक्स चाइल्ड माउंट देखने को मिल जाते हैं, जो कहीं ना कहीं ना एक काफ़ी अच्छी बात है, क्योंकि टॉप मॉडल में ज़्यादातर आपको आइसोफिक्स चाइल्ड माउंट मिलते हैं, लेकिन इसके बेस मॉडल में आइसोफिक्स चाइल्ड माउंट। पीछे की तरफ आपको यहाँ पे क्या मिल जाता है भाई, पीछे वाले पैसेंजर के लिए रियर एसी वेंट मिल जाते हैं और सी टाइप पोर्ट यहाँ देखने को मिल जाता है। और चार्जिंग के लिए यहाँ पे आप अपना फ़ोन रख के भी चार्ज कर सकते हो। तो जो पीछे वाले पैसेंजर उनके लिए भी काफ़ी ज़्यादा ध्यान mahindra ने इस बार रखा गया है। एक बार अंदर बैठ के दिखाते हैं अंदर का क्या सा आपको डिज़ाइन लगता है। अभी हम आ गए हैं गाड़ी के अंदर और गाड़ी की जो सीट है ना फ्रंट वाली, वो मैंने अपने हिसाब से एडजस्ट कर रखी है सिक्स फुट हाइट के हिसाब से। और उसके बाद भी आप गाड़ी में लेग रूम देख लीजिए, तो भाई काफ़ी ज़्यादा आपको इसके अंदर लेग रूम मिल जाता है। और वहीं अगर आप हेडरूम की बात करोगे तो हेडरूम भी बहुत अच्छा मिल जाता है। इसके अलावा अगर आप इसके हैंडल्स की भी बात करते हो तो भाई हैंडल्स भी आपको इसके अंदर एडजस्टेबल मिलते हैं, फिक्स नहीं मिलते, तो ये भी अच्छा और सॉफ्ट क्लोज होते हैं। देखो तो हैंडल्स आपको इसके अंदर मिल गए, अच्छा खासा आपको इसके अंदर हेडरूम मिल जाता है, लेग रूम अच्छा मिल जाता है। और पीछे अगर बूट स्पेस की बात करेंगे ना तो भाई 500 लीटर से ऊपर का बूट स्पेस मिलता है, क्योंकि इसके क्योंकि इसका जो बेस मॉडल है उसमें सिर्फ फाइव सीटर आता है और टॉप एंड वेरिएंट अगर आप जाओगे तो आपको सेवन सीटर मिलेगा। और सेवन सीटर होने के बाद भी पीछे आप एक बैग रख सकते हो, लेकिन ये तो फाइव सीटर वाला वेरियंट है, तो इसका बूट स्पेस दिखाते हैं कितना बड़ा आपको इसके अंदर बूट स्पेस मिल जाता है। तो भाई ओवरऑल जो बूट स्पेस है वो ये है गाड़ी का। अब काफी ज्यादा बूट स्पेस है, मतलब यहाँ से अगर आप इसमें अंदर तक भी हाथ डालते हो ना खड़े हो गए तो भी नहीं टच होता है। लगभग 500 लीटर का बूट स्पेस आपको इसके अंदर मिल जाता है। और अगर पीछे वाले जो पैसेंजर हैं सेवन सीटर आप लेते हो तो देखो उनके लिए आप यहाँ पे सॉकेट भी देख सकते हो, ट्वेल्व वोल्ट का सॉकेट वहाँ लगा हुआ है। बाकी थोड़ा बहुत स्पेस आपको यहाँ दोनों तरफ मिल जाता है। और इसके अलावा जो सामान है ना गाड़ी के अंदर, जैसे कि आप जिस स्टेपनी खोलने के लिए यूज होता है वो यहाँ पे प्लेस कर रखा है। अच्छे से इसको टक किया हुआ है ताकि ना चलते हुए गाड़ी में कोई साउंड या रैटलिंग नॉइज ना आए। टायर की जो प्लेसमेंट होती है स्पेयर टायर वो इसके नीचे है और स्पेयर टायर भी आपको भाई 17 इंच का ही मिलता है ऑफकोर्स, क्योंकि इसमें ना आपको बेस मॉडल से अलॉय व्हील नहीं आते, इसीलिए इसमें जो आपको टायर मिलेगा वो नॉर्मल मिलेगा 17 इंच का। और इसको जो बूट है इसका बूट ओपन करने के लिए भी आपको यहाँ पे बटन दिया हुआ है, तो ये बटन से ही ओपन हो जाता है। बंद करने के लिए यहाँ से भी आप इसको पकड़ के बंद कर सकते हो अगर आपकी हाइट थोड़ी कम है। अगर आपकी हाइट थोड़ी ज़्यादा है तो ऑफकोर्स आप उसको ऐसे पकड़ के भी नीचे की तरफ बंद कर सकते हो। तो ओवरऑल जो पीछे का लुक है वो कुछ ऐसा है। अंदर बाहर से हमने आपको गाड़ी दिखा दी। अब करते हैं गाड़ी के इंजन की बात। तो ओवरऑल भाई इसके अंदर आपको दो इंजन ऑप्शन मिलते हैं, एक मिलता है पेट्रोल, एक मिलता है डीजल। दोनों ही आपको मैनुअल गियर बॉक्स के साथ आएंगे। एएमटी के लिए आपको अगेन इसका जो एएक्स वाला वेरिएंट है उसकी तरफ जाना पड़ेगा। बाकी जो पेट्रोल का इंजन है वो अच्छी पावर निकाल देता है, लगभग एक सौ बयासी बी एच पी और साढ़े तीन सौ एन एम का टॉर्क। वहीं अगर आप इसके डीजल वेरिएंट की बात करते हो तो भाई वो पावर निकालता है एक सौ बयासी बी एच पी और साढ़े चार सौ एन एम का टॉर्क। साढ़े चार सौ एन एम का टॉर्क अपने सेगमेंट में बहुत ज़्यादा है। तो इसी तरह से इसके ओवरऑल पावर फिगर्स आपको मिल जाते हैं। और यही था एक छोटा सा रिव्यू।